गाइस, वैसे तो भारत में ऐसे कई किले हैं जिन पर कई बार आक्रमण हुए हैं, लेकिन इनमें से एक किला ऐसा है जिसका नाम इतिहास के पन्नों में सबसे ज्यादा बार आक्रमण हुए किले की लिस्ट में शामिल है। आइए इस किले के बारे में जानते हैं कि ये कौन सा किला है और कहां पर है। गाइस, ये किला राजस्थान के हनुमानगढ़ में स्थित है और इसका नाम भटनेर किला है। घग्गर नदी पर बने इस किले का निर्माण भाटी वंश के राजा भूपत सेन ने 285 ईस्वी में करवाया था। भाटी वंश के राजा के वंश के नाम पर ही इस किले का नाम भटनेर किला पड़ा। इसका मतलब है भाटी का किला। गाइस, हालांकि इसे हनुमानगढ़ कहा जाता है क्योंकि साल 1805 में बीकानेर के राजा सूरज सिंह ने इस किले को भाटियों से जीत लिया था। जिस दिन इन्हें जीत मिली थी वो मंगलवार का दिन था और इसी दिन को हनुमान जी का दिन भी माना जाता है, इसलिए इसका नाम हनुमानगढ़ रखा गया। भारत के सबसे पुराने किले में से एक ये किला करीब 1735 साल पुराना है। इसके अंदर हनुमान मंदिर, शिव मंदिर सहित कई मंदिर हैं। इसमें शेरशाह सूरी की कब्र के साथ सुरंग भी है जो भटनेर से भटिंडा और सिरसा के किले तक जाती है। इस किले का निर्माण पक्की ईंटों और चूने से किया गया है। इसके चलते इसे इतिहास का सबसे मजबूत किला माना जाता है। गाइस, इतना ही नहीं, इसकी मजबूती का जिक्र तैमूरी राजवंश के शासक तैमूर लंग ने अपनी जीवनी तुज़ुक तैमूरी में भी किया है। तैमूरी में इसे हिंदुस्तान का सबसे मजबूत किला बताते हुए लिखा है कि भटनेर जैसा मजबूत किला उसने अपनी जिंदगी में कभी भी नहीं देखा। साथ ही अकबर महान ने अपनी पुस्तक ऐने अकबरी में इसका वर्णन किया है। इसके बाद किला 1527 तक भाटियों, जोहियों और चायलों के कब्जे में रहा। जब इसे बीकानेर के राव जेठ सिंह ने ले लिया था। चायल और बीकानेर के शाही परिवारों के कब्जे के अलावा ये दो बार मुगल नियंत्रण में भी आया। शोधकर्ताओं का मानना है कि मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच लड़ी गई तराइन की प्रसिद्ध दूसरी लड़ाई जिले के वर्तमान तलवारा झील में ही हुई थी। आपको बता दें कि इस किले पर अकबर और पृथ्वीराज चौहान जैसे शासकों के अलावा विदेशी आक्रमणकारी महमूद गजनवी ने भी राज किया। गजनवी ने 1001 ईस्वी में इस किले पर कब्जा कर लिया था। इसके बाद 13वीं शताब्दी में गुलाम वंश के शासक शेर खान ने भी इस पर हुकूमत की। इस किले में शेर खान की भी कब्र है। वैसे तो 1398 में इस किले पर तैमूर लंग ने शासन किया था। गाइस, आपको इस किले के बारे में जानकर कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसे ही अमेजिंग facts के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करें।